दोस्तों, लगता है 2024 लोकसभा चुनाव से पहले जनता जागरूक हो रही है, खासकर युवा जो है वो जागरूक हो रहे हैं कि उनको कैसा नेता चाहिए, किस तरीके का नेता चाहिए जो देश का, देश में रह रहे लोगों का, खासकर युवाओं का भला कर सके। तभी तो देखिए ना किस तरीके से डीएम ऑफिस के बाहर हजारों लाखों की तादाद में लोग इकट्ठा हो रहे हैं, क्योंकि पेपर लीक अब उत्तर प्रदेश में आम हो चुका है। और अब ये खबरें आपको महान मीडिया तो नहीं दिखाएगी, ना ही बताएगी कि उत्तर प्रदेश को जिस तरीके से उत्तम प्रदेश, उत्तम प्रदेश का टैग दिया गया है, उस उत्तम प्रदेश में कैसे पेपर लीक का मामला जो है वो बार-बार छात्रों के सामने आ जाता है। छात्र मेहनत करते हैं, पढ़ते हैं, लिखते हैं, एग्जाम देने का जब वक्त आता है, जब नौकरी मिलने का वक्त आता है, तो उनके साथ इतना बड़ा खिलवाड़ हो जाता है कि पेपर लीक कर दिया जाता है। और अब उसी को लेकर उत्तर प्रदेश के कई जगहों पर, जी हाँ, कई जगहों पर जबरदस्त तरीके का छात्रों का प्रदर्शन हो रहा है। सबसे पहले मैं कुछ ट्वीट्स आपको दिखाऊंगी जो इस वक्त आप देखिए और समझिए कि कैसे जो है छात्र सड़कों पर उतरकर तालियों के साथ, जी हाँ, ताली पीट पीट कर सरकार को घेरते हुए नजर आ रहे हैं। राजेश साहू लिखते हैं, प्रयागराज में लोकसभा आयोग के सामने, जी हाँ, लोकसभा आयोग के सामने युवाओं का हुजूम उमड़ पड़ा है। ये किसी भी सूरत में पीछे हटने को तैयार नहीं है। इनका कहना साफ है कि आरओ, एआरओ की परीक्षा को रद्द किया जाए, दोबारा परीक्षा करवाया जाए। कुछ यही हाल हमारे सामने लखनऊ में पुलिस भर्ती के अभ्यर्थियों का भी हुआ था कि कैसे जो है पुलिस भर्ती के समय भी पेपर लीक का मामला सामने आया था। पुनीत कुमार सिंह लिखते हैं, पेपर लीक मामले में छात्रों का प्रयागराज में लोक सेवा आयोग के बाहर जबरदस्त तरीके का विरोध प्रदर्शन हो रहा है। सिविल साइंस से लेकर लोक सेवा आयोग तक के छात्र जो है वो इस धरने पर मौजूद दिखाई दे रहे हैं। सिविल सेवा, जो सिविल सर्विसेज होती है, इस देश का सबसे टफ एग्जाम, उनके छात्र भी अब सड़कों पर उतर आ रहे हैं। वो भी अब पढ़ाई लिखाई छोड़कर धरना दे रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं, क्योंकि पेपर लीक का मामला अब लोगों के सामने बढ़ता जा रहा है। आगे गोविंदा प्रताप सिंह लिखते हैं, UP में बेरोजगार तबाह है, युवा पढ़ लिख कर परीक्षा देने जाता है लेकिन पेपर मोबाइल पर तैरता हुआ मिलता है। आज जब कांस्टेबल भर्ती पेपर लीक को लेकर इको गार्डन में धरना दे रहे हैं, प्रयागराज में आरओ एआरओ वालों का अलग धरना चल रहा है। हर तरफ उत्तर प्रदेश में धरना पर धरना जो है वो दिया जा रहा है। नरगिस बानो लिखती है, प्रयागराज में लोक सेवा आयोग के सामने युवाओं का जबरदस्त तरीके से विरोध प्रदर्शन। UP में युवाओं की हालत पर रोना आता है, कैसे इनका भविष्य कभी मंदिर मस्जिद के नाम पर तो कभी पेपर लीक के नाम पर बर्बाद किया जा रहा है। तो आप देखिए दोस्तों कि किस तरीके से जो है इस वक्त उत्तर प्रदेश में छात्रों का हुजूम जो है वो बोलता हुआ नजर आ रहा है। छात्र धरना दे रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं। जिन छात्रों के भविष्यों के साथ खिलवाड़ हो रहा है वो अब चुप नहीं बैठ रहे हैं, सड़कों पर उतर आए हैं। दिल्ली में भी कुछ ऐसा ही प्रदर्शन देखने को मिल रहा है कि कैसे जो है वो लोग लगातार धरना दे रहे हैं, क्योंकि अग्निवीर योजना भाजपा सरकार तो ले आई, लेकिन वो इतना फेल्योर हो चुका है कि अब फौजियों को, आर्मियों को जो प्रिपरेशन कर रहे हैं, फौजी आर्मियों का, वो लोग सड़कों पर उतरकर प्रदर्शन कर रहे हैं। वो आप ग्राउंड की रिपोर्ट देख सकते हैं चैनल पर हमारे कि कैसे उन लोग उन लोगों का दर्द जो है वो छलकता हुआ नजर आ रहा है। अब यही हाल उत्तर प्रदेश में भी देखने को मिल रहा है। जगह जगह पर प्रदर्शन, धरना, ऐसा ही नज़ारा 24 से पहले दिखाई दिया जा रहा है। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।